हेलो नमस्ते साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel digital Sahayata पर। तो साथियों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी एवं प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण दोनों क्षेत्र के अंतर्गत। यहाँ पर सबसे पहले तो मैं लाभार्थियों को बताना चाहूँगा कि प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण एवं शहरी दोनों क्षेत्रों के अंतर्गत बहुत बड़ा बदलाव किया गया है भारत सरकार द्वारा। और दोस्तों, ये जो बदलाव है वो स्टेट पर अब जो है प्रभाव भी देखने को मिल रहा है, यानी कि दोस्तों जो बदलाव हुए हैं उसका जो असर अब सीधा जो है लाभार्थियों पर पड़ रहा है। तो क्या है बदलाव और कौन-कौन से क्षेत्र के अंतर्गत बदलाव हुए हैं, क्या पैसे जो बढ़ाने की बात पहले कही गई थी उसको ऑफिशियली अब भारत सरकार द्वारा जो है साझा कर दी गई है लाभार्थियों के बीच जानकारी। पूरी जानकारी वीडियो में देंगे। pm आवास योजना शहरी एवं pm आवास योजना ग्रामीण दोनों क्षेत्र के लाभार्थियों के लिए, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए साथियों, वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि इस प्रकार के कोई भी भारत सरकार की योजना से संबंधित वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले जानकारी आपको मिल सके। सबसे पहले तो साथियों मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि जो बदलाव हुए हैं उसके अंतर्गत दो जो न्यूज है निकल कर आए हैं। लाभार्थियों के लिए एक गुड न्यूज भी निकल कर आया है दोस्तों, उसी के साथ शहरी एवं ग्रामीण दोनों क्षेत्र के लाभार्थियों के लिए एक जो है बैड न्यूज भी निकल कर आया है। तो सबसे पहले हम लोग दोस्तों बात करते हैं जो बैड न्यूज है उसके विषय में, उसके बाद हम लोग गुड न्यूज के विषय में बात करेंगे।
साथियों
यहाँ पर सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के लाभार्थियों के लिए क्या बैड न्यूज निकल कर आई है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोग को बताना चाहूंगा कि भारत सरकार द्वारा प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के लाभार्थियों को सूचना देते हुए यह बताया गया है कि जितने भी इनकम्प्लीटेड हाउस अगर किसी भी स्टेट में है और अगर 20% से ज़्यादा जो इनकम्प्लीटेड हाउस है वो किसी भी स्टेट के अंतर्गत है तो साथियों उन्हें 2023-24 के अंतर्गत अभी आवास नहीं दिए जाएंगे जब तक जो 20% आवास जो है कंप्लीट नहीं कर लिए जाते हैं पिछले फाइनेंशियल ईयर के, तब तक नए फाइनेंशियल ईयर से जो है लाभार्थियों को आवास योजना शहरी का लाभ नहीं दिया जाएगा। और दोस्तों ये अभी बहुत बड़ी जो है लाभार्थियों के लिए बुरी खबर है, क्योंकि काफ़ी सारे लाभार्थी जो है इंतजार कर रहे हैं भारत के सभी स्टेट से कब उनको जो है इस योजना का लाभ मिलेगा और उनका जो है अपना घर होगा। साथियों बात करते हैं प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के लाभार्थियों के लिए क्या बैड न्यूज निकल कर आई है। दोस्तों सेम चीज है प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के लाभार्थियों के लिए जितने फाइनेंशियल ईयर्स पिछले के थे उसमें काफ़ी सारे हाउस सेंशन हुए थे, लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा ग्रामीण क्षेत्र में बताया जा रहा है कि काफ़ी सारे ऐसे स्टेट है जहाँ पर 30 से 35 प्रतिशत ऐसे आवास हैं जिन्हें अभी तक कंप्लीट नहीं की गई है। और दोस्तों जिसके वजह से नए फाइनेंशियल ईयर में भारत सरकार द्वारा ऐसे स्टेटों को जो है टारगेट नहीं दी जा रही है। यहाँ पर दोस्तों अंतिम एक डेट बताई गई है भारत सरकार द्वारा सभी लाभार्थियों को कि तीस जून तक अगर ऐसे आवास कंप्लीट कर लिए जाते हैं तो 30 जून के बाद स्टेटों को जो है टारगेट दिया जाएगा। और अगर वो 30 जून तक जो इनकम्प्लीटेड हाउस है उसे कंप्लीट नहीं कर पाते हैं तो उन्हें अभी तत्काल जो पीएम आवास योजना 2023-24 के अंतर्गत काम के तहत टारगेट दिए जाने थे, यानी कि दोस्तों लाभार्थियों को इस योजना के तहत लाभ दिया जाना था, उसे तत्काल अभी रोका जाएगा और जब तक वो हाउस कंप्लीट नहीं होते हैं लाभार्थियों का जो हाउस है उसे सेंशन नहीं किया जाएगा। तो दोस्तों ये दो बड़ी बुरी खबर है लाभार्थियों के लिए, क्योंकि अगर आपके स्टेट के अंतर्गत जो इनकम्प्लीटेड हाउस है उसे कंप्लीट नहीं किया जाता है तो नए टारगेट आपको नहीं मिलेंगे और आपको भी इस योजना का लाभ मिलने में जो है देरी होगी। अब दोस्तों बात कर लेते हैं जो गुड न्यूज़ निकल कर आया हुआ है दोनों क्षेत्र में। पहले तो शहरी के विषय में बात कर लेंगे। तो दोस्तों शहरी के अंतर्गत जो फंड है भारत सरकार द्वारा अलॉटमेंट किया गया था उसे अब स्टेट वाइज जो है डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए जो है सभी राज्य सरकार को प्रोवाइड किया गया है। ऐसे राज्य सरकारों को जहां पर जो पीएम आवास योजना शहरी के अंतर्गत काम है वो कंप्लीटेड है, यानी कि कोई भी ऐसा हाउस नहीं है जो इनकम्प्लीटेड है, ऐसे सभी स्टेट के अंतर्गत सभी राज्य सरकारों को जो फंड है वो दे दिए गए हैं और बता दिया गया है कि जितने भी लाभुकों का हाउस सेंशन 2023-24 के अंतर्गत हुआ है उन्हें पहली किस्त की जो राशि है वो उनके खाते में ट्रांसफर कर दिए जाए। तो साथियों अगर आपको भी 2023-24 के अंतर्गत आपका जो हाउस है रजिस्टर्ड हुआ है और सेंशन हुआ है तो दोस्तों आपके लिए ये बहुत बड़ी खुशखबरी साबित हो सकती है। तो साथियों अब बात कर लेते हैं ग्रामीण क्षेत्र में क्या खुशखबरी आई है। तो दोस्तों सेम ग्रामीण क्षेत्र के अंतर्गत भी जो अलॉटमेंट दिए गए थे ऐसे सभी हाउसों को जो है अब सेंशन करने की प्रक्रिया पूरी कर दी गई है और सभी स्टेटों को फंड जो है रिलीज कर दिए गए हैं। जैसे ही फंड सभी स्टेटों को प्राप्त हो जाते हैं तो दोस्तों सभी लाभार्थियों के खाते में पहली किस्त की राशि क्रेडिट कर दी जाएगी।
तो साथ।
यहाँ पर दो मुख्य अपडेट जो है निकल कर आई पीएम आवास योजना ग्रामीण एवं शहरी के अंतर्गत, जहां जहां पर साथियों इससे पहले क्या होता था, इससे पहले के फाइनेंशियल ईयर के अंतर्गत जो काम है उसे रोका नहीं जाता था अगर इनकम्प्लीटेड हाउस थे, लेकिन फिर भी पेमेंट जो है सभी स्टेटों को दिए जाते थे। लेकिन दोस्तों इस बार 2023-24 के अंतर्गत बदलाव करते हुए जब तक पुराने फाइनेंशियल ईयर के घर कंप्लीटेड नहीं होते हैं तब तक जो फंड है उसे रोक दिया गया है और नए टारगेट स्टेट को नहीं दिए जा रहे हैं। तो दोस्तों ये बदलाव पीएम आवास योजना ग्रामीण एवं शहरी दोनों क्षेत्र में की गई है। अगर जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और इस प्रकार के और भी अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।